भारत और वेस्टइंडीज के बीच आज टी ट्वेंटी सीरीज का पांचवां और आखिरी मैच खेला जा रहा है। तीन एक से पहले ही टी ट्वेंटी सीरीज पर कब्जा जमा चुकी भारतीय टीम आज पांचवें टी ट्वेंटी में जीत के साथ वेस्टइंडीज दौरा खत्म करना चाहेगी। आपको बता दें कि पांचवें टी ट्वेंटी के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन में कई ऐसे दिग्गज बल्लेबाजों का चयन हुआ है, जिनकी तूफानी बल्लेबाजी की वजह से वेस्टइंडीज के दिग्गज गेंदबाज भी थर थर कांप रहे हैं। वेस्टइंडीज के कप्तान और विकेटकीपर बल्लेबाज निकोलस पूरन पहले ही अपनी टीम की हार लगभग तय मान चुके हैं। हालाँकि देखा जाए तो वेस्टइंडीज के पास भी कई ऐसे आक्रामक बल्लेबाज हैं जो कुछ देर तक मैदान पर टिक गए तो वेस्टइंडीज की टीम रनों का पहाड़ खड़ा कर सकती है। Brandon King, Rovman Powell, Shimron Hetmyer के साथ साथ कप्तान निकोलस पूरन जैसे घातक बल्लेबाज वेस्टइंडीज की टीम में मौजूद हैं, जो अकेले दम पर अपनी टीम को जीत दिलाने की क्षमता रखते हैं। दूसरी तरफ बात करें भारतीय टीम की तो जबरदस्त फॉर्म में चल रहे ऋषभ पंत और संजू सैमसन एक बार फिर वेस्टइंडीज के गेंदबाजों की धुनाई की तैयारी कर चुके हैं। खुद वेस्टइंडीज के कप्तान निकोलस पूरन भी मान रहे हैं कि मौजूदा टीम इंडिया में ऋषभ पंत और संजू सैमसन जिस तरह की बल्लेबाजी कर रहे हैं, उसे देखते हुए इन दोनों विकेटकीपर बल्लेबाजों को भारतीय टीम का अगला महेंद्र सिंह धोनी कहा जाए तो गलत नहीं होगा। ऋषभ पंत और संजू सैमसन के फैंस की माने तो आज पांचवें और आखिरी मुकाबले में यह दोनों दिग्गज बल्लेबाज एक ओवर में छह छक्के लगाने के साथ साथ मात्र 18 से 20 गेंद पर शतकीय पारी खेल सकते हैं। पंत और सैमसन के अलावा आज प्लेइंग इलेवन में आक्रामक बल्लेबाज ईशान किशन की भी वापसी हो सकती है। जी हां, आपको बता दें कि ईशान किशन मैदान पर उतरते ही बिल्कुल महेंद्र सिंह धोनी के अंदाज में ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करने की क्षमता रखते हैं। खैर, अब देखना दिलचस्प होगा ऋषभ पंत, संजू सैमसन और ईशान किशन आज टी ट्वेंटी में अपनी तूफानी बल्लेबाजी का जलवा बिखेरने में कामयाब होंगे या फिर नहीं।